Welcome dear students, आपका स्वागत है Dream High Academy में। एक बहुत बड़ी न्यूज़ न्यूज़ इस रिलेटेड कि JKSSB ने आखिर में जो नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस है वो शुरू किया है। ये एक बहुत बड़ी डिमांड थी जब JKSSB ने क्लास फोर्थ का हाल ही में एग्ज़ाम कंडक्ट किया और उसमें तीन तरह के सेशंस थे, जैसे कि ट्वेंटी सेवन्थ का एक सेशन था, ट्वेंटी एट्थ और फर्स्ट ऑफ मार्च। तीनों सेशंस में तीनों सेशंस में ये कहा गया कि अलग-अलग से पेपर सेट किए गए थे, उनका स्टैंडर्ड अलग था। पेपर सेट करने का यहाँ पे मतलब है कि उनका स्टैंडर्ड अलग था। ट्वेंटी सेवन्थ के जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने कहा कि हमारा जो पेपर था वो डिफ़िकल्ट था, ट्वेंटी एट्थ में थोड़ा सा रिलैक्सेशन थी और ट्वेंटी उसके बाद फर्स्ट ऑफ मार्च को फिर से डिफ़िकल्ट पेपर हुआ था कंडक्ट। तो यानी ये कहा जाएगा कि, और कभी-कभार ये भी कहा जाता है कि ट्वेंटी एट्थ वाला भी पेपर जो है वो डिफ़िकल्ट था। कुल मिला के अगर हम बात करेंगे तो तीनों पेपर जो थे वो डिफ़िकल्ट थे अगर हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि जीएस जो पेपर था वो एक अच्छे पार स्टैंडर्ड का था, एक आईएएस लेवल का था। और जो ही हमने यहाँ पे Dream High Academy में अपने एक तरह से जो मॉक टेस्ट्स लिए, तो उन्होंने मॉक टेस्ट्स में हमने ये क्वेश्चंस पूछे थे कि डिफ़िकल्ट लेवल के क्वेश्चंस हमने पहले से पूछे थे, और कुछ स्टूडेंट्स ने हमें ये कहा कि हमें आईएएस का एग्ज़ाम नहीं देना है बल्कि हमें JKSSB Class 4th का एग्ज़ाम देना है। हमने उनसे कहा था कि हम लोग प्रिपेयर करेंगे अपने आप को एक अच्छे स्टैंडर्ड के लिए, और आखिर में वही हो गया। जो उसका स्टैंडर्ड था पेपर का वो काफ़ी हाई था, काफ़ी ज़्यादा हाई था। तो तीनों पेपर्स में एक लेवल थी वो डिफ़िकल्ट थी। अब जे के JKSSB ने एक तरह से वो एक नोटिफिकेशन के साथ लेके आया है, और नोटिफिकेशन ये है कि सब्जेक्ट में, सब्जेक्ट में कहता है कि adoption of procedure for compilation of examination scores of multiple sessions, जैसे कि तीन सेशंस के बारे में हमने बात किया क्लास फोर्थ की। एडवर्टीजमेंट नंबर थ्री ऑफ 2020, ये जो कश्मीरी माइग्रेंट्स है, नॉन माइग्रेंट्स कश्मीरी पंडितस, उनके लिए है ये। और वहाँ पे क्या करने वाला है JKSSB, वो अडॉप्ट करने वाला है प्रोसीजर ऑफ नॉर्मलाइजेशन। नॉर्मलाइजेशन का कैसे वहाँ पे अडॉप्ट करेंगे ये बड़ी बात है। अब देखिएगा, it is notified for the information of such candidates who are scheduled to appear in the computer based CBT का एग्जाम होगा फॉर the posts जो भी है यहाँ तक। अब बात कर लेते हैं डिस्ट्रिक्ट और डिविजनल, ये डिविजनल और डिस्ट्रिक्ट कार्डर की है under PM package for Kashmiri migrants and non migrants, that the score of candidates will be subjected to procedure for compilation of examination scores for multiple sessions. मान लिए, मान लीजिएगा तीनों सेशंस का, मान लीजिए आप यहाँ पे बात करेंगे अगर ये एग्जाम जो है चार सेशंस में या पांच सेशंस में होगा, ये बात करते हैं हम कश्मीरी माइग्रेंट का जो एग्जाम है नोटिफिकेशन थ्री ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी, तीन सेशंस में अगर ये एग्जाम हुआ या पांच सेशंस में, मान लीजिए हम पांच सेशंस में ये एग्जाम होता है, और यहाँ पे पहले सेशन में देखा जाएगा कि कितना स्कोर होता है हाई और डाउन, सेकंड में देखा जाएगा हाई और डाउन कितना स्कोर रहेगा, थर्ड में रहेगा हाई और डाउन, फोर्थ में हाई और डाउन और फिफ्थ में हाई और डाउन। तो इससे क्या हो जाएगा, उनको ये इनपुट देंगे उस क्राइटेरिया को, उसी तरह से ये नॉर्मलाइजेशन स्टार्ट करेंगे। अब ये नॉर्मलाइजेशन का एक और प्रोसीजर है, raw score of the candidates will not be shared. अब ये जो है शेयर नहीं करेंगे रॉ स्कोर जो कैंडिडेट्स का है। The percentile marks so derived and equated will be used as input criteria to finalize the merit list. ये खुद ये एक मेरिट लिस्ट तैयार करेंगे। ये नोटिफिकेशन जो है 10 तारीख की है, ten three of twenty twenty one, दो हज़ार इक्कीस की। अब ये बात करते हैं कि procedure of compilation of examination scores. यहाँ पे आप देख सकते हो, जी हाँ, ये हम जो है नोटिफिकेशन आपको Dream High Academy में शेयर करेंगे। जो हमारा टेलीग्राम चैनल है आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो, Dream High Academy, और वहाँ पे हम लोग तमाम तरह के अपडेट्स जॉब के रिलेटेड, जो फ्री कोर्सेज है उसके रिलेटेड हम लोग आप लोगों को अपडेट्स देते हैं। तो आप Dream High Academy में ज्वाइन कर सकते हो और आप हमारे जो चैनल का वो है बेनिफिट उठा सकते हो। When an examination has multiple question papers, यहाँ पे कहा जाता है अगर एग्जामिनेशन का मल्टीपल क्वेश्चन पेपर्स हो जाएगा, ठीक है, एक ही सब्जेक्ट मैटर में, it is critical that they that they be developed to be parallel to one another on the given syllabus. एक सिलेबस में वो पैरेलल होने चाहिए एक दूसरे को। Two or more question papers of an exam are considered parallel when they have been developed to be as similar to one another as possible in terms of the test specializations and statistical criteria. High stakes exam programs may have multiple question papers in use and every test administration when the exam cannot be conducted in a single batch. However, using multiple question papers means that the multiple question papers developed should be similar to each other. क्या ये पॉसिबल हो सकता है कि सिमिलर होंगे multiple question papers? No, then cannot be similar. अब कैसे सिमिलर नहीं होंगे? हमारे पास एक एग्जाम्पल है जो कि एक एसएसबी ने एक एग्जाम कंडक्ट किया क्लास फोर्थ का, उसमें तीनों पेपर्स में तीनों की राय आई थी। स्टूडेंट्स कभी ये मानने के लिए तैयार नहीं होंगे कि हमारा जो पेपर था वो एक स्टैंडर्ड का था। यहाँ पे एक बात ये, और अब ये बात आ रही है क्या JKSSB, जी हाँ, JKSSB को ये normalisation procedure based on percentile क्या ये स्टार्ट करना चाहिए उन्हें क्लास फोर्थ के एग्ज़ाम जो हाल ही में एग्ज़ाम हुआ उसके लिए? ये बिल्कुल जी हाँ होना चाहिए। जिस तरह से नॉर्मलाइजेशन से एक चीज़ का फ़ायदा है, अगर किसी भी लगता है किसी भी तीनों का पेपर जो है डिफ़िकल्ट आया था क्लास फोर का, अगर तीनों सेशंस में डिफ़िकल्ट पेपर था तो तीनों का तीनों जो सेशन है, ऑल द थ्री सेशंस का जो पे, पेपर्स है उनमें नॉर्मलाइजेशन होनी चाहिए। एक तरह से उसमें क्या हो जाएगा, जो शक व शुबा में स्टूडेंट्स है अपने में उनको शक है कि सताईस का पेपर इजी था, ट्वेंटी एट का पेपर इजी, इजी था और फर्स्ट का पेपर इजी था।
यहाँ पे इस चीज़ से उन्हें ये चीज़ पता चलेगी कि नॉर्मलाइजेशन हो गई और उसमें जो है सब चीज़ें जो है वो ठीक हो गई। अब ये नॉर्मलाइजेशन होनी चाहिए, हमारे हिसाब से नॉर्मलाइजेशन होनी चाहिए। इस नॉर्मलाइजेशन का अपना एक प्रोसीजर है, आप इसको खुद देख सकते हो। ज़्यादा अगर हम पढ़ने बैठेंगे तो इसमें ज़्यादा समय लगेगा। तो ये प्रोसीजर है, यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ, आप खुद ही इसमें देख लीजिएगा। Hundred into number of candidates appeared in the session, ये कैंडिडेट्स कितने सेशन में अपीयर हो गए with raw score equal to, जी हाँ मैंने अभी आपको कहा था इक्वल टू और less than the candidate, total number of candidates appeared in the session. ये हर सेशन में एक कितने कैंडिडेट्स अपीयर हो गए, उसमें कितने कैंडिडेट्स ने कम स्कोर किया और कितने कैंडिडेट्स ने ज़्यादा स्कोर किया, तो उसी तरह से ये परसेंटाइल जो है नॉर्मलाइजेशन स्टार्ट होगी। ये अच्छी स्टेप है JKSSB की तरफ से, बहुत अच्छी स्टेप है, हमें वेलकम करना चाहिए ताकि जो है आइंदा जो एग्जाम्स होंगे तो उसमें जो है स्टूडेंट्स बेखौफ एग्जामिनेशन में वो अपीयर होंगे। अगर मल्टीपल सेशंस में एग्जामिनेशन होगा तो स्टूडेंट्स वो खुद एक अपने आप में एक ट्रस्ट फैक्टर उनके दिल में रहेगा कि नहीं हम इस एग्जाम में अपीयर होंगे, और उसके बाद जो है नॉर्मलाइजेशन स्टार्ट होगा। अब सत्ताईस, अट्ठाईस और एक मार्च का हमारे पास एग्जाम्पल इसलिए है क्योंकि तीनों के तीनों पेपर जो है डिफरेंट उसमें व्यू पॉइंट स्टूडेंट्स की तरफ से आए थे। अगर, अगर अब नॉर्मलाइजेशन हुआ तो उससे क्या हो जाएगा, न कि न सिर्फ स्टूडेंट्स अपनी ओर से सेटिस्फाई हो जाएंगे बल्कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी सेटिस्फाई हो जाएगी। जी हाँ, स्टूडेंट्स को सेटिस्फाई करना यहाँ पे सबसे बड़ी बात है। स्टूडेंट्स एग्ज़ाम में बैठते हैं, एग्ज़ाम को वो फेस करते हैं, बड़ी मेहनत के साथ एग्जामिनेशन में बैठते, लास्ट में अगर उनके खिलाफ उनके साथ जो है वो कह सकते हैं हम कि पेपर अगर डिफ़िकल्ट आ जाएगा तो वो एक थोड़ी सी उनके खिलाफ उनसे उन उनसे पर्सनल एक अपने ओर से वो कह सकते हैं हम कि ज़्यादती होती है। वो खुद मान ले मानने के लिए तैयार भी होते हैं कि हमें ऐसा नहीं, ऐसा पेपर नहीं डालना चाहिए था। लेकिन जब नॉर्मलाइजेशन होगा तो सारे के सारे पेपर्स में से वो प्रोसीजर एक सेट करेंगे और उससे फिर फाइनल जो है लिस्ट तैयार करेंगे। Thank you.